घनी जंगल के एक छोर पर वसा था, एक सुंदर सा गाउ, अजब गढ़, उसी गाउ में रहता था, योगिश, योगिश बढ़ाई का राम करता था, उसके दो बच्चे थे, एक लड़का पिंटू और एक लड़की पिंगी, पिंटू और पिंगी की मा बचपन में ही चलबस पिंटू और पिंकी नई मा को पाकर बहुत खुश हुए लेकिन उनकी सौदेली मा कायतरी उन्हें देखकर खुश नहीं हुई वो एक दुश्ट औरत थी वो किसी भी तरहां उनसे छुटकारा पाना चाहती थी और इसलिए हर समय नए नए उपाय सोचा करती थी वो रोज अपने पती से पिंटू और पिंकी की शिकायत हैं करती ताकि वो उनसे नारास हो जाए अरे पिंटू के बापा आपको पता है आज पिंटू और पिंकी पूरा दिन खेलते रहे और इन्होंने मेरी बात नहीं माने और मुझे उल्टा जवाब भी दिया लेकिन ऐसा हुआ नहीं योगेश पिंटू और पिंकी से बहुत प्यार करता था इसलिए वो उन्हें प्यार से समझाता कि वे अपनी मा को परेशान न करें और उसे किसी प्रकार की शिकायत का मौका न दे पिंटू और पिंकी भी पिता की बात मान अपनी सौतेली मा को खुश करने की कोशिश किया करते लेकिन वो तो किसी भी तरह बस उन दोनों से चुटकारा पाना चाहती थी एक बारूं के गाउं में सूखा पड़ गया लोग खाने को मोहताज हो गए इस थिती में सौतेली मा पिंटू और पिंकी से और ज्यादा चिहने लगी उन्हें खिलाना पिलाना उसे आफ़त लगने लगा एक रात वो अपने पती से भोड़ी गाउं में सूखा पड़ा है, खाने के लाले पड़े है ऐसे में हम पिंटू और पिंकी को अपने साथ नहीं रख सकते हमें उन्हें जंगल में छोडाना चाहिए ये सुनकर पिंटू और पिंकी का पिता उदास हो गया और बोला वो नन्य बच्चे मैं उनके साथ ऐसा कैसे कर सकता हूँ कुछ तो अनपर दया करो सौतेली मा ने अपना फैसला सुना दिया जिसे मन मार कर पिंटू और पिंकी के पिता ने मान लिया इन दोनों की बातें पिंटू ने सुनी जो समय जाग रहा था वो तुरंत घर के अंगन में गया और वहां कोने में रखे डिपे से अपने कुछ गंचे अपने पास रख लिये अगली सुभा सौतेली मा उनसे बोली पिंटू और पिंकी हम लोग लकडिया काट में जंगल जा रहे हैं तुम दोनों भी हमारे साथ चल रहे हूँ चलो जलदी तयार हो जाओ पिंटू और पिंकी जंगल जाने के लिए तयार हो गए पिंटू ने अपने गंचे अपनी पैंट के जिब में रख ली है फिर सब जंगल के लिए निकल पड़ी जंगल में एक स्थान पर पहुँचकर सौतेली मा बोली पिंटू और पिंकी तुम लोग यहीं रुको हम लोग दूसरी जगह से लगडिया काट कर आते हैं उनका पिता कुछ नहीं बोला बस उदास अंखों से उन्हें देखता रहा फिर उनकी सौतेली मा के साथ वहां से चला गया पिंटू और पिंकी वहीं उनका इंतिजार करने लगे शाम हो गई अंधिरा चाने लगा लेकिन उनके माता पिता नहीं लोटी पिंकी डर के मारे रोने लगी तब पिंटू से दिलासा देता हुआ पोला पिंकी डरो मत मैं तुम्हें घर ले जाऊंगा उसके बाद वो अपने द्वारा रास्ते में डाले गए कंचो को देखता हुआ पिंकी के साथ घर चलाया जब उनके पिता ने दोनों को देखा तो दोड़ कर उनके पास गया और उन्हें गले लगा लिया उसे अपने किये पर बहुत बच्चतावा हो रहा था वो बोला मेरे बच्चो मुझे माफ कर दो मुझसे बहुत बड़ी कलती हो गए आंदा से मैं तुम लोगों को कभी खुच से दोर नहीं करूँगा पिंटू और पिंकी को वापस घर आया देख सौतेली मा नारास हो गई वो दूसरे मौके का इंतजार करने लगी कुछ दिनों बाद जब उसका पती किसी काम से शहर गया तो वो पिंटू और पिंकी के पास चाकर बोड़ी चलो आज लकडिया काटने जंगल चलती है पिंटू अपनी मा की चाल समझ गया लेकिन उस समय उसे कंचे उठाने का मौका नहीं मिल पाया वो भाग कर रसोई खर गया और वहाँ से चावल के दाने अपनी जिम में डाली है इस बार सौतेली मा उन्हें दूसरे रास्ते से जंगल ले गई पिंटू इस बार चावल के कुछ दाने रास्ते में डालता गया जंगल पहुचने के बाद सौतेली मा उन्हें पेल के नीचे बैठा कर बोड़ी तुम दोनों यहां बैठ कर मेरा इंतजार करो मैं दूसरी तरफ से लगडियां काट कर आती हूँ पिंटू और पिंगी वहीं बैठ कर सौतेली मा का इंतजार करने लगे शाम हो गई और फिर रात लेकिन सौतेली मान नहीं आई पिंटू अब क्या होगा हम घर कैसे जाएंगी जंगल में तो हमें चंगली चानवर बार कर खाजाएंगी पिंकी हमें सुबा तक जंगल में ही रुकना पड़ेगा मैंने घर से यहां तक के रास्ते में चावल के दाने डाले हैं लेकिन अंधेरे में हम उन्हें नहीं देख पाएंगे सुबा होने पर आम उने देख कर घर पहुँच जाएंगे डरते डरते दोनों ने जंगल में ही पूरी रात बिताई सुबा होने पर वे घर के लिए निकले लेकिन पिंटू ने जो चावल के दाने रास्ते में डाले थी वे चिडिया और किनारी खा गए थी इस कारण दोनों जंगल में भटक गए भटकते भटकते वो एक स्थान पर पहुँचे जहां उन्हें एक खुब सुरा चॉकलेट घर दिखाई पड़ा वो घर ब्रेड, केक, चॉकलेट और मिठाईयों से बना हुआ था उसमें धेर सारी कैंडी और चॉकलेट, कॉफी भी लगी हुई थी दोनों की भूग जा गई, दोनों उस घर के पास गई और चॉकलेट, केक, बगिना बगिरा खाने लगी तभी ये पूरही औरत महां आई, उसे देखकर पिंटू और पिंकी डर गए डरो नहीं बच्चो, ये मेरा घर है और मैंने इसे तुम जैसे पच्चों के लिए ही बनाया है आओ अंदर आओ, मैं तुम्हें अच्छा-च्छा खाना खिलाओ की दोनों भूखे थे, इसलिए बोढ़ी औरत के साथ घर के अंदर चले गए बोढ़ी औरत ने उन्हें धेश सारा खाना खिलाया खाना खाकर पिंटू और पिंकी बहुत खुश हुए उन्होंने बूरी औरत का धन्यवाद किया और उसे अपने साथ घटी सारी घटना बता दी उन्होंने उसे बताया कि वो अपने घर का रास्ता भूल गए है और वे जंगल में भटक गए है उन्होंने पूर्ही औरत से पूछा क्या आप हमें हमारे घर पहुचा देंगी? ये सुनकर पूर्ही औरत जोर-जोर से हसने लेगी अब तुम लोग यहां से कहीं नहीं जा सकते तुम्हें यहीं रहना होगा मैं तुम दोनों को खा कर अपनी भूख मिटाऊंगी दरसलो बूड़ी औरत एक चुड़ायल थी जो बच्चों को मार कर खाया करती थी ब्रेट केक मिठाईयों वाला घर उसने बच्चों को आकरशित करने के लिए ही बनाया था उसने पिंटू को एक पिंजड़े में कैद कर लिया और बोली लड़के तु इस पिंजड़े में बंद रहे जब मोटा ताजा हो जाएगा तब दुछे खाऊंगी पिंटू को उसने घर के काम में लगा दिया पिंटू और पिंटी डर में चीने लगे वो दोनों वहां से बाहर निकलने का उपाई भी सोचते रहते थे एक दिन बोली चुड़ेल पिंजड़ी से बोली आज एक बड़े बर्तन में पानी करम करो मैं उसमें पिंटू का सूप ना कर पियोंगे पिंटी डर गई उसने ये बाद चाकर पिंडू को बताई तो उसे वहाँ से बाहर निकलने का एक उपाय सूच गया उसने वो उपाय पिंकी के कान में बता दिया फिर पिंकी एक बड़ी बर्तम में पानी कर्म करने लगी कुछ देर बाद बूरी चुडैल आई और पिंकी से पूछने लगी पानी कर्म हो गया क्या मैं की छोटी सी हो और ये बर्तम इतना बड़ा मैं इसमें चुडैल कैसे देखू आप खुद ही देख लो ना बूरी चुडैल बोई ठीक है और एक स्टून पर चढ़कर बर्तम में जाखने लगी तभी पीछे से पिंकी ने उसे गर्म पानी के बर्तम में धक्का दे दिया हाई हाई चल गई मर गई बचाओ बचाओ गर्म पानी में चर कर चुडैल मर गई पिंकी ने पिंटू को आसाद कर दिया पिंटू पिंकी से बोला अब हमें बिना देर के यहां से बाहर निकल जाना चाहिए। भाई, मैंने यहां एक मटके में धेर सारी सोने की सिक्के और हीरी जवाहराद देखे हैं। क्योंना हम उनमे से कुछ अपने साथ ले चलें, इससे हमारी करीबी दूर हो जाएगी और हम कभी भूखे नहीं रहेंगे। हमारी माता पिता भी हमें घर से नहीं निकालेंगे। दोनों सुने के कुछ सिक्के और हीरी जवाहराद एक ठेले में टाकर घर से बाहर निकल गए। इधर उधर जंगल में भटकते हुए, वे किसी तरह शाम ठले अपने घर पहुंचे। वहां उन्होंने देखा कि उनका पिता घर के बाहर उधास बैठा हुआ है। वे जब पिता के पास पहुंचें, तो उन्हें देखकर पिता रो पड़ा और उन्हें गरे लगाते हुए बोला। मुझे, बच्चों मुझे माफ कर दो, मेंकी वज़े से तुम्हें इतनी परिशानी हुई, अब तुम्हें कोई परिशानी नहीं होगी, मैंने तुम्हारी सौते निमा को घर से निका दिया है।